नमस्कार दोस्तों, आज एक हॉल के अंदर दो मॉनिटर और दो कॉलम से कैसे प्रोग्राम निकाला जाता है, उसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, हम आपको बता रहे हैं। आज इस वीडियो में हम कनेक्शन ही बता रहे हैं आपको कि कनेक्शन किस तरह से कर रहे हैं। हमने इसके अंदर एक मिक्सर इसमें लगाया है श्योर का, और दो मशीनें इसके अंदर हमने ली है, एक 250 वाट की और एक 500 वाट की, जिसमें हम दो मॉनिटर और दो 12 इंची के टू वे कॉलम इस पे चलाने वाले हैं। और हम इसके कनेक्शन थोड़ा हम आपको बताते हैं, जो नए हमारे sound वाले भैया हैं वो इसको देख के कुछ सीख सकते हैं, इसलिए हम आज छोटी सी क्लिप आज बना के उनको बता रहे हैं। थोड़ा व्यस्त समय था, हम पूरा वीडियो तो नहीं बना सके, लेकिन थोड़ा बहुत जो बनाया है वो सब हम आपको शेयर कर रहे हैं। मिक्सर को के अंदर हमने पावर सप्लाई लगा लिया है, इसके अंदर हमने आहूजा का डी एम एक्स फोर्टी फोर वो, वो भी इसके अंदर हम लगाए हैं, ताकि हॉल के अंदर इको का क्वालिटी अच्छा बन सके। जो मॉनिटर हैं वो मॉनिटर के लिए हमने 250 वाट की मशीन यहाँ लेके आए हैं, और जो 12 इंच के जो टू वे हैं उनके लिए हम 500 वाट की मशीन लेके आए हैं। मिक्सर की दोनों आउटपुट को हम दोनों मशीनों के अलग-अलग इसमें दे दी है, हम बॉक्स के अंदर लगा दी है। और उसके बाद में हम कॉलम का जैसे ही कनेक्शन करेंगे, वो क्या करेंगे मित्रों, जैसे हम 12 इंच टू वे के कनेक्शन करते हैं तो नीचे वाली मशीन डबल जोन है, एक जोन में कॉमन और चार। याद रखिएगा मित्रों, हमेशा तार जो टू वे speaker है वो वो या कोई भी speaker हो, वो कॉमन और चार में ही लगाना चाहिए। जहाँ कॉमन चार और आठ तीन पॉइंट दिए होते हैं, वहाँ ब्लैक के अंदर कॉमन और चार में जो ये रेड वाला दिया हुआ है, ये लाइन मैचिंग के लिए काम आता है। हम दोनों स्पीकरों को एक पहले जोन के अंदर कॉमन चार, दूसरे speaker को कॉमन चार के अंदर हम लगा लेंगे। ये छोटा से कनेक्शन आप ध्यान रखिएगा मित्रों, ऐसा न हो कि आप दोनों को तार को कॉमन को छोड़ दो और चार में और आठ में लगा लो, ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। आपको तार केवल कॉमन और चार में ही लगाने हैं। आज बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में पूरा सेटअप हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तब तक के लिए मेरा और चंचल रांकावत का जय हिंद, जय भारत।